रिवा जिले के राइपूर कर्चुलियान ब्लॉग के ग्राम पंचाइद ब्योहरा ग्राम परसा निवासी अर्विन पटेल ननद अर्चना पटेल ससूर मोतीलाल पटेल और माता के मिलकर अपनी पूजा पटेल की निर्दई तरीके से हत्या कर दी और बाद में घटना की जा भाई राजू पटेल को मिली वह तुरंत अपने घर में फोन लगा कर घटना की जानकारी दी जिसके बाद पूजा के माई के वाले रात में ही करीब 10 बजे भाई और बड़े पिता पूजा के ससुराल पहुंचे तो उन्होंने देखा कि पूजा की मृत्य हो चुकी थी और जिस तक्त में लिटाया गया था उस तक्त में सिर से खून पानी की तरह बह रहा था और जिस तक्त में लिटाया गया था उस तक्त में सिर से खून पानी की तरह बह रहा था पूजा के भाई और पिता ने तुरंत पूलिस को सूचित किया घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने तुरंद घटना इस्थल में पहुँची और इस्थित को देख कर मौके में मिले अर्विन पटेल और मोतीलाल पटेल को पकड़ कर थाने ले गई जिसके बाद माई के वालों ने पुलिस के अधिकारियों से फॉरेंसिक जांच की मांग की इसके बाद बॉडी को पीम कराने के लिए राजी हुए थें बताया जाता है कि फॉरेंसिक डॉक्टर और मजिस्ट्रेट के द्वारा घटना इस्थल पहुचकर पंचनामा किया गया और बताया गया कि रात करीब आठ से नौ के बीच हत्या की गई है और घटना सोची समझी साजी से पूजा की मौत संबल रौड डंडे लगने से हुई है जिसकी तलासी पुलिस द्वारा ली गई तो मौके पर संबल और रौड बरामत किया गया पर जनों ने आरोप लगाया है पुलिस विभाग के अधिकारी CSP और T.I.E. ने घटना इस थलकी निस्पक्ष जांच में पाया कि ससूर मोतीलाल पटेल द्वारा कई दिनों से मांसिक और सारीरिक प्रतारना दी जा रही थी और अपने साथ हम बिस्तर होने के लिए दवाब दिया जा रहा था जिसकी जानकारी पुजा पटेल ने पहले भी अपने माईके में दी थी पुजा द्वारा ससूर की मनमानी ना मानने पर जान बूच कर हत्या की गई है जिसको सबल रौट से मारा गया पुलिस ने धारा 302 और अन्य धाराएं लगा कर अपराधी को जेल भेज दिया है और फरार सास और ननत को जल्ड से जल्ड पकड़ कर न्याय आले में पेस करने का आस्वासन दिया है क्या घड़ना हुई है आपके हमारी बच्ची के साथ में मार पेख लिए क्यां परसा की है उसके पत्ती का नाम अरविन पटेल है और सब्सक्राइब का नाम हो मोती लाल पटेल इसकी साथी आज से साथ बर्स की गई थी साथी करने की एक बर्स बाद से ये फताड़ीद करने लगे थी काफी सताते थे और इसकी ननद पुलिस में सर्विस करती है और वो जब भी घर आती थी काफी परेशान करती थी और सास परेशान करती थी इसका जो ससूर है तो ससूर कि मैंने वो गलत निगाए ता और हमेशा इससे गलत बरताओ करता था प्रताड़ी करता था और हमेशा धंकी देता था कि तुम मेरे कहने की अंसाल नहीं से लोगी तो तुमको घर में नहीं रहने देंगे और उसका परड़ाम यह हुआ कि उसको माड़ा है आप जब घटना अस्तर पर पहुंची तो क्या कुछ साबूत और कुछ मिला है जब मैं घटना अस्तर पर पहुंचा तो वहां देखा कि पूजा पटेल मेरी वच्छी जो है तो उसके सीरी में काफी शोट लगी थी उसका सरीर उसके सीर से फून बाहरा था और मैं उसको मै तक्ता पर लिटाये हुए थे जब हम लोग देखे तो वह मिर्ट थी लगधा घंटे पहले सी मौत हो चुकी तो शरीर उसकी कई जगाए निसांस है इसकी जानकारी आपने किसको दिया और कि इसके बाद क्या आपने लिए गटना की जानकारी मुझे लड़की की ससूर अब हम लोग छेगे हिए और द्वारब मुझे जानकारी मेरी साड़े नौ बजे रातरी को एक तारीक की रातरी साढ़े नौ बजे है हम लोग छे साथ लोग वहां घर से चले साड़े दख बजे यहाँ परसा पुंचे परसा पहुंचने के बाद देखा है प्लिस को पोन क आदा गंटे बाद पुलिस आई और पुलिस अपने इसाफ से पने जांच की और उन पुलिस देखी देखने के बाद पुलिस ने कहा कि इसकी मारने से मौट कुली आप इस घठना को लेकर सासन प्रसासन से क्या माग करते हैं हम यही चाहते हैं कि इन चारों को ससत्त कारावाज दिया जाए और यहां तक कि जिस तरह से बुर्डोजर बाबा कर निया है उस तरह से इसके साथ बरताव किया जाए चारों को ससत्त कारावाज किया जाए आसी दी जाए और इसके घर में बुर्डोजर चलवाए जाए ताकि किसी दूसी दड़की के साथ सी तरह की बाठा क्या नाम है आपको मेरा नाम हो तिरल पटेल निवासी गरांग जूसी ठाना नहीं गड़ी दिलारीवा मत पूजा पटेल मिचक मेरे तीजी है और ये कल की घठना है राज की इसके पती जो मलेटरी में नुपरी करते हैं साथी के समय से ही उसके पती सास और ननत द्वारा इसे बार बार पताड़ी पिया जा रहा था और भीगत कई वरसों को इसकी सोचना दे रही है कई बार हम लोग लग्जा को देख करके ये लग रहा था कि अफुदर जाएगा और इस प्रकार से चलता रहा जो पूजा का पती है एक दूसरे लग्जी के साथ है अगय संबंध है और वो रिवा में रहती है और जब भी वो छुट्टी से आता था घर नरा करके वो उसके सार रहता था इस बात को लेकर के पूजा भी कई बार आपक्ती थी और उसका पत्नी और पूजा की जनक ये चारो लोग मिल करके उसको राड और सब्बर से मार पीट की है और मार पीट करने पर उसकी वहीं पर घटना अस्तर पर ही मिर्तुकारित हो गई मिर्तुकारित होने के बाद इसका पूजा का जो ससूर है उसने मितिका के भाई को बाहर नुपी करता है उसको सूचना दिया कि तुमारी बाहन को भैंस नमार दिया खतम हो जया तब उन्होंने घर में सूचना दिया और घर की लोग वहां पे रात में ही 10 बज़े अपना पर पहुंचे जहां देखे कि तुजा को मितर कवस्था में एक तक्था पर लिटाया हुआ था और उसके पूरे बाड़ी से पूंबारा था उसी समय पुलिस को सूचना दिया और पुलिस भी वहां पहुंचे और पुलिस ने वहां तकाल दो लोग मिले अर्बिन पटेल उ लोग परिवार की लोग वहां रुके रहें और सुबह हम लोग भी घटनास्तार पर गये और पुलिस अफिक्षक रिवा और डियस्टी हेड़ को इसके जानकारी दी जिसमें टी आई राइपुल खंशिव्यान द्वारा हेड़ आपिस जानकारी देख करके और एंसिक से लगा कि कोई भी जानवर के सिर मार देने से इस परकार की चूट गांपर्सा में जो घटना हुई है उसमें आप उस बच्ची की क्या लगते हैं और आपका क्या कहना है हमें रिष्टे से भाई लगते हैं हम पूर विसर पंच थे और जब घटना के बारे में हमको जानका तो सास और ननद मिलकर अपराधिये हैं मारे हैं लाठी गनदा सेुन को बहरी से जा दिया जाये इसलिए कि कि बीच बीच में और इसका आदमी घटारित कर दिया थे रिच trapped है इसरी माते थे वीच बीच में संबेशा आता था कि यह का क्थी दिनों के त्रताडित कि प्रप्राइब कर दिया जाए पुलीस प्रासन दोरा क्या कारवाई की इस घड़ना के बाद पुलिस भाज दोरा और टी आई और तो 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 भी आए पहिने के लिए पहिने के हिजाज परताल यह है और असद यह है कि करी से करी हम सजा देंगे कारवाही करेंगे इस तबिके सिया सॉसमिया गया सासन से क्या माग है आपके कि आंक को मद्या करी से कड़ी से क्ड़ी कुंक आपर नाम है कि क्या नामometर नाम